Welcome friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे Safed Musli के बारे में। Safed Musli क्या है, मेडिकल साइंस के अकॉर्डिंग इसका sexual disorder, diabetes, physical performance पर क्या इफेक्ट है, इसको यूज़ कैसे करते हैं और साथ ही इसके side effects, quality and safety और इकोनॉमिकल पोटेंशियल को भी इस वीडियो में कवर करेंगे। और लास्ट में मैं आपको बहुत ही ज़रूरी जानकारी देने वाला हूँ, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए। तो पहले बात करते हैं Safed Musli है क्या। Safed Musli इंडिया का एक औषधीय पौधा है जिसे वाइट गोल्ड या दिव्य औषध भी कहा गया है। यहाँ पर आप इस पौधे की फ़ोटो देख सकते हैं। इस पौधे की जड़ों को यूज़ किया जाता है। जड़ों को सुखाकर उसका पाउडर बनाकर मार्केट में सेल किया जाता है। ये पाउडर आपको 250 से 300 रुपीज़ का 100 ग्राम की मात्रा में मिल जाएगा। आयुर्वेदा में Safed Musli को वाजीकरण रसायन कहा गया है। वाजीकरण का मीनिंग है aphrodisiac, जो सेक्स पावर को इंक्रीज करता है और साथ ही Sexual Disorders को दूर करता है। रसायना का क्या अर्थ है? रसायना का अर्थ महर्षि सुश्रुता के अनुसार इसके चार गुण होते हैं। वयस्थापम यानी बढ़ती आयु के प्रभाव को रोकने वाला, आयुष्करम यानी लंबी आयु देने वाला, मेधा यानी इंटेलिजेंस बुद्धि देने वाला और बला यानी शक्ति देने वाला। आयुर्वेद के अनुसार Safed Musli का प्रयोग 60 से भी ज़्यादा बीमारियों के लिए किया जाता है। Safed Musli का Scientific नेम Chlorophytum Borivilianum है। Chlorophytum Borivilianum. सदियों से इसका यूज़ आयुर्वेदा, यूनानी और होम्योपैथी मेडिसिन में किया जा रहा है और अभी एलोपैथी में भी यूज़ किया जाने लगा है। इस पौधे का जिक्र श्रीमद् भागवत में भी आता है और कामासूत्र नाम की एक पुस्तक है, उसमें भी इससे बनी औषधि के बारे में लिखा है और इंडियन आयुर्वेदिक लिटरेचर में भी इसकी औषधियाँ लिखी हैं। हम कह सकते हैं कि 4000 सालों से ये पौधा इंडिया में औषधि के रूप में यूज़ किया जा रहा है। इंडिया में Safed Musli को जनरल हेल्थ के लिए, सेक्सुअल डिसऑर्डर को दूर करने के लिए, शारीरिक और मानसिक ताकत को बढ़ाने के लिए, कमज़ोरी दूर करने के लिए, एस्थमा के लिए और लगभग हर बीमारी के लिए यूज़ किया जाता है। इंडिया में लेडीज़ डिलीवरी के बाद Safed Musli के लड्डू बनाकर सेवन करती हैं। इससे शरीर को पोषण मिलता है, ताकत बढ़ती है और साथ ही दूध की मात्रा भी बढ़ जाती है। घुटने का दर्द, कमर का दर्द, arthritis जैसे रोगों में भी Safed Musli यूज़ करते हैं। भूख बढ़ाने के लिए, पेट के रोगों के लिए, इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाने के लिए, बोन्स को रिपेयर करने के लिए, ब्लड प्योरिफिकेशन और स्किन प्रॉब्लम्स में भी इसको यूज़ करते हैं। <clears throat> स्किन को साफ करने के लिए भी Safed Musli को पीस कर शहद में मिलाकर फेस पर लगाते हैं। गुजरात में तो इसका सेवन बहुत ज़्यादा घरों में किया जाता है। इंडिया में इसको इतने, इतनी तरह से यूज़ किया जाता है कि एक वीडियो में आपको सब कुछ बता पाना मुश्किल है। इंडिया में तो गाय को भी Safed Musli दी जाती है, जिससे वो दूध ज़्यादा देने लगती है। ये सब ज्ञान हमें हमारे ऋषि मुनियों से मिला है। Safed Musli को कई बार इंडियन जिंसेंग भी कहा जाता है और अश्वगंधा को भी इंडियन जिंसेंग कहा जाता है, लेकिन ऐसा कहना पूरी तरह से गलत है।
मैंने Safed Musli, अश्वगंधा और जिंगसेंग तीनों का लिटरेचर पढ़ा है। Safed Musli और अश्वगंधा ये दोनों जिंगसेंग से कहीं ज़्यादा लाभकारी हैं। इनके साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं हैं। इनको इंडियन जिंगसेंग कहकर जिंगसेंग को प्रमोट किया जा रहा है, जबकि ये दोनों जिंगसेंग से ज़्यादा बेटर हैं। अश्वगंधा की बात करें तो अश्वगंधा जिंगसेंग से सौ गुना बेटर है। ये तो ट्रेडिशनल यूज़ और आयुर्वेदा की बात हो गई, ये सब तो आपको पहले से पता ही होगा। लेकिन अब देखते हैं कि मेडिकल साइंस में इसके बारे में क्या लिखा है। मेडिकल साइंस में Safed Musli पर सत्तर से भी ज़्यादा रिसर्चेस की गई हैं। जो रिसर्चेज हैं वो दो तरह की होती हैं, इन विट्रो और इन वीवो रिसर्च। आसान भाषा में इन विट्रो का मतलब है ऐसी रिसर्च जो टेस्ट ट्यूब्स या माइक्रोस्कोप स्लाइड्स पर की जाती है। इनमें होता क्या है कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म से, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म से कोई टिश्यू, कोई सेल या कोई ब्लड बाहर निकालकर उसको टेस्ट ट्यूब या माइक्रोस्कोप स्लाइड के अंदर रख के जांच की जाती है। और इन वीवो रिसर्च क्या होती है, वो सीधे लिविंग ऑर्गेनिजम्स पर की जाती है, जैसे जानवरों या इंसानों पर सीधे रिसर्च की जाती है, उसको इन वीवो रिसर्च कहते हैं। तो मैंने अपने इस रिव्यू में इन वीवो रिसर्च को डिस्कस किया है, ऐसी रिसर्चेज जो सीधे जानवरों पर या इंसानों पर की गई है, क्योंकि ये रिसर्चेज ज़्यादा ट्रस्टेड होती हैं, ज़्यादा विश्वसनीय होती हैं। तो पहले बात करते हैं Sexual Disorders पर जो रिसर्चेज की गई हैं। सेक्सुअल डिसऑर्डर से रिलेटेड छः रिसर्चेज रैट्स पर की गई हैं और एक रिसर्च ह्यूमंस पर की गई है। रैट्स पर की गई रिसर्चेज के अकॉर्डिंग Safed Musli एक बहुत अच्छा aphrodisiac है जो libido और vigor को इम्प्रूव करता है, साथ ही sperm count, sperm motility और penile erection को इम्प्रूव करता है और Sexual problems जैसे प्रीमेच्योर इजैकुलेशन और oligospermia को दूर करके सेक्सुअल एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ को इम्प्रूव करता है। तो ये रैट्स पर की गई रिसर्च का रिजल्ट है। ये जो नंबर्स लिखे हैं ये रिसर्चेस के रेफरेंसेस हैं जो वीडियो के एंड में आपको मिल जाएंगे। अगर आपने कोई रिसर्च आर्टिकल रीड करना हो तो आप इन नंबर्स की हेल्प से रीड कर सकते हैं। अब जो ह्यूमंस पर रिसर्च की गई है उसको डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। इस रिसर्च में 30 हेल्दी मेल्स को लिया गया जिनकी एज 20 से 40 के बीच में थी और उन्हें 500 mg Safed Musli का एक्सट्रैक्ट 12 हफ्तों तक दिया गया। इस रिसर्च में देखा गया कि Safed Musli एक्सट्रैक्ट लेने वाले पर्सन्स का semen volume, sperm count, sperm motility, sperm morphology, liquefaction time, serum testosterone, ये सब काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ। यहाँ पर आप सभी पैरामीटर्स देख सकते हैं। testosterone में इंप्रूवमेंट हुई है लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है। ऐसा इसलिए हो सकता है कि जो पर्सन्स हैं उनका testosterone लेवल पहले से ही नॉर्मल है, इसलिए testosterone ज़्यादा इंप्रूव नहीं हुआ। लेकिन अगर आप semen volume और sperm count को देखते हैं तो यहाँ काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको दिखाई देगी। sperm motility में भी अच्छी इंप्रूवमेंट है।
आयुर्वेदा में लिखा है कि Safed Musli शुक्र धातु को बढ़ाता है। इस क्लिनिकल ट्रायल में हम देख सकते हैं कि आयुर्वेदा में जो लिखा है वो सही लिखा है। ये जो सीमन और testosterone है, इनको एक तरह से शुक्र धातु कहा जा सकता है। अब बात करते हैं Diabetes के बारे में। Diabetes के केस में मुझे चार रिसर्चेज मिली हैं जो सभी रैट्स पर की गई हैं। रैट्स पर जो रिसर्चेस की गई हैं उनसे ये पता चला है कि Safed Musli Diabetes के पेशेंट्स को काफ़ी अच्छा फ़ायदा दे सकती है। ये बॉडी का नॉर्मल वेट मेंटेन करने में हेल्प करती है, जो ब्लड में शुगर्स की मात्रा है उसको भी मेंटेन करने में हेल्प करती है। लिपिड प्रोफाइल जिसे हम कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स कहते हैं और बाकी जो भी फैट्स होते हैं ब्लड में उन सभी को मेंटेन करती है। इंसुलिन लेवल्स को भी ये मेंटेन करती है। Diabetes की वजह से कई तरह की Sexual problems आ जाती हैं। Safed Musli उन Sexual problems को भी कम करने में, दूर करने में हेल्प करती है। ये oxidative stress और free radicals को भी कम करती है। oxidative stress और free radicals की वजह से Diabetes के पेशेंट्स में ऑर्गन्स डैमेज होने लगते हैं, जैसे हार्ट, लीवर, किडनी आदि में प्रॉब्लम्स होने लगती हैं और बॉडी में और भी कई तरह की समस्याएं, बीमारियां होने लगती हैं। लेकिन Safed Musli oxidative stress और free radicals को कम करके शरीर को हेल्दी रखने में हेल्प करती है। अब बात करते हैं Physical Performance के बारे में। इस पर मुझे एक स्टडी मिली है जो ह्यूमंस पर की गई है। इस स्टडी में 60 हेल्दी पर्सन्स को लिया गया, उन्हें रोज़ तीन ग्राम Safed Musli दो महीने तक दिया गया। पहले, बीच में और बाद में तीन बार उनका Physical Performance का टेस्ट किया गया। इस स्टडी में देखा गया कि Safed Musli Physical Performance को इम्प्रूव करती है और साथ ही Physical Stress को भी कम करती है। तो ये जो खिलाड़ी हैं उनके लिए Safed Musli काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकती है। अब बात करते हैं ग्रोथ हार्मोन्स के बारे में। 2011 में Safed Musli का ग्रोथ हार्मोन्स पर क्या इफेक्ट है ये चेक करने के लिए ह्यूमंस पर एक रिसर्च की गई। Growth hormone या जीएच बॉडी की ग्रोथ और स्ट्रेंथ के लिए बहुत ज़रूरी है। इस स्टडी में 15 एक्सरसाइज ट्रेंड मेल्स को लिया गया जिनकी एज 24 साल के आसपास थी। उन्हें सप्लीमेंट की सिंगल डोज दी गई और 20, 40, 60, 80, 100 और 120 मिनट्स के बाद टाइम पर उनका जीएच लेवल चेक किया गया। जीएच इंक्रीज हुआ लेकिन बहुत माइनर इंक्रीज हुआ। इस स्टडी में जो सप्लीमेंट्स यूज़ किया गया वो था Safed Musli और कौंच के बीज का मिक्स पाउडर। कौंच के बीज को इंग्लिश में वेलवेट बीन्स कहा जाता है। इस स्टडी में दो प्रॉब्लम्स हैं। एक तो इसमें अकेली Safed Musli का यूज़ नहीं किया गया, साथ में कौंच के बीज भी हैं, तो इसमें अकेली Safed Musli का इफेक्ट क्या होगा उसको समझना पॉसिबल नहीं है। दूसरा, इसमें सिंगल डोज यूज़ की गई है, मतलब सिर्फ एक बार सिंगल डोज दी गई है। लॉन्ग टाइम लेने से क्या इफेक्ट होगा ये कह पाना मुश्किल है। अब बात करते हैं Sleep Disorders के बारे में। 2012 में ह्यूमंस पर एक स्टडी की गई जिसमें नौ मेल्स और नौ फीमेल्स को लिया गया।
जिनकी एज 27 साल के आसपास थी। वैसे तो वो सभी हेल्दी थे, लेकिन उनको नींद ना आने की समस्या थी। उनको 28 दिन तक Safed Musli और कौंच के बीज का एक मिक्स सप्लीमेंट दिया गया। इस ट्रायल में ये पता लगा कि Safed Musli और कौंच के बीज एक साथ लेने से नींद अच्छी आती है और नींद ना आने की जो समस्या है उसमें भी काफ़ी फ़ायदा होता है। इस स्टडी में रिजल्ट अच्छे हैं, लेकिन इसमें भी प्लेसिबो का यूज़ नहीं किया गया। Safed Musli पर और भी कुछ रिसर्चेज हैं जो रैट्स पर की गई हैं। इन स्टडीज़ में देखा गया कि Safed Musli arthritis और inflammation की प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकती है। Hyperlipidemia hyperlipidemia में भी फ़ायदा करती है और hyperlipidemia का मतलब है ब्लड में कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स और जो भी फैट्स हैं उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे हार्ट की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो Safed Musli ब्लड में जो फैट्स की मात्रा है उसको कम करती है। Safed Musli Cognition पावर को इम्प्रूव करती है। Cognition मतलब आपकी सोचने, समझने और याद करने की जो पावर है उसमें फ़ायदा करती है, मतलब आपकी थिंकिंग और मेमोरी के लिए अच्छी है। cancer पर भी रिसर्चेस हैं जिसमें ये पता चलता है कि Safed Musli कुछ खास तरह के कैंसर्स को कम करने में और chemotherapy के साइड इफ़ेक्ट्स को कम करने में हेल्पफुल हो सकती है। Safed Musli का Cows पर यानी गाय पर भी असर देखा गया, इसके लिए भी रिसर्चेस की गई हैं, जिसमें ये पता चला है कि Safed Musli Cows में स्ट्रेस के लेवल को कम करती है, उनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करती है, उनमें दूध का प्रोडक्शन बढ़ा देती है और साथ ही साथ दूध की क्वालिटी भी इंक्रीज़ कर देती है। अब बात करते हैं इसको यूज़ कैसे करते हैं। Safed Musli आपको दो फॉर्म से मिल सकती है, एक तो कैप्सूल या टैबलेट की फॉर्म में और दूसरा पाउडर की फॉर्म में। अगर आपने कैप्सूल या टैबलेट की फॉर्म में परचेज़ किया है तो उस बॉटल पर आप देख सकते हैं कि कितने कैप्सूल डेली आपको लेने हैं और कब और कैसे आपको लेने हैं। बॉटल पर आपको सारी की सारी जानकारी, पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। दूसरा है पाउडर फॉर्म में। अगर आपने पाउडर फॉर्म में परचेज़ किया है तो आपको कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। मेडिकल साइंस में Safed Musli की डोज के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है, इसलिए मैं जो आपको मेथड बता रहा हूँ वो ट्रेडिशनल तरीका है, एक पारंपरिक तरीका है जो हमारे इंडिया में यूज़ होता आया है। ये तरीका काफ़ी अलग है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको ध्यान से सुनिए। 100 ग्राम Safed Musli और 100 ग्राम मिश्री पाउडर को मिक्स करना है और एक जार में भर लेना है। अब पहले दो हफ्ते एक चौथाई चम्मच यानी चम्मच का चौथा हिस्सा दिन में दो बार लेना है। उससे अगले दो हफ्ते आधा आधा चम्मच लेना है दिन में दो बार, और उससे अगले चार हफ्ते एक एक चम्मच दिन में दो बार लेना है, और उससे अगले दो हफ्ते आधा आधा चम्मच दिन में दो बार लेना है, और उससे अगले दो हफ्ते एक चौथाई चम्मच दिन में दो बार लेना है।
इसका सेवन खाना खाने से एक से दो घंटे बाद गाय के दूध के साथ किया जाता है। दूध गुनगुना होना चाहिए, ना ही ज़्यादा गर्म हो ना ही ज़्यादा ठंडा हो। इस चार्ट में आप देख सकते हैं कि पहले हमने डोज को धीरे धीरे बढ़ाया है और फिर कुछ टाइम तक यूज़ करके धीरे धीरे कम किया है। और आप ये भी देख सकते हैं कि ऐसे बारह हफ्ते हो जाते हैं, यानी तीन महीने हो जाते हैं। तीन महीने लेने के बाद इसको एक महीने के लिए यानी चार हफ्ते के लिए आपको बंद कर देना चाहिए। तो ये सबसे सही तरीका है इसको लेने का। इसको अश्वगंधा के साथ भी मिक्स कर सकते हैं, शतावर कौंच के बीज और काली मुसली के साथ भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन उसके बारे में मैं एक अलग वीडियो में आपको बताऊंगा। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। मेडिकल साइंस में जो रिसर्चेज हैं उनके बेस पर हम कह सकते हैं कि इसका कोई भी सीरियस साइड इफ़ेक्ट नहीं है। एक स्टडी में रैट्स को 2000 mg पर kg of body weight के हिसाब से 14 दिन तक Safed Musli का एक्सट्रैक्ट दिया गया। उनकी स्किन, फर, आंखें, हार्ट, लंग्स, ब्लड, यूरिन सब कुछ चेक किया गया, लेकिन कोई साइड इफेक्ट नहीं मिला। ऐसे ही रैट्स पर एक और स्टडी की गई जिसमें 800 mg पर kg of body weight के हिसाब से सात दिन के लिए ये एक्सट्रैक्ट दिया गया, लेकिन कोई साइड इफेक्ट नहीं मिला। क्लिनिकल ट्रायल्स में ह्यूमंस को तीन ग्राम Safed Musli साठ दिनों के लिए दी गई, उसमें भी कोई साइड इफेक्ट नहीं मिला। आपको याद होगा मैंने आपको Physical Performance वाली स्टडी में बताया था, मैं उसी स्टडी की बात कर रहा हूँ। तो हम कह सकते हैं कि अभी तक ऐसी कोई स्टडी नहीं है जिसमें कोई सीरियस साइड इफेक्ट हमारे सामने आया हो। हमारे देश में बहुत लंबे टाइम से इसको यूज़ किया जा रहा है और इसको पूरी तरह से सेफ माना जाता है। वैसे आयुर्वेद में लिखा है कि Safed Musli से बॉडी में कफ की मात्रा बढ़ जाती है, इसलिए जिन्हें कफ की कोई समस्या हो उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए। वैसे अगर किसी को किसी भी तरह की शारीरिक और मानसिक बीमारी है तो उसको भी इसका सेवन डॉक्टर से पूछ कर ही करना चाहिए। इंडिया में काफ़ी लेडीज़ हैं जो डिलीवरी से पहले और बाद में Safed Musli के लड्डू बनाकर सेवन करती हैं, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। इस बात पर कुछ लोग कह सकते हैं कि आयुर्वेदा में ऐसा लिखा है और ऐसा करना सेफ है, लेकिन मेरी इस बात के पीछे क्या रीज़न है वो मैं आपको अभी बता दूंगा। तो अब बात करते हैं क्वालिटी और सेफ्टी के बारे में। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो सबसे ज़रूरी बात है जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था, तो इस टॉपिक को मिस मत कीजिए। देखिए, Safed Musli का पौधा जिस जाति से है उस जाति में 300 से भी ज़्यादा प्रजातियां हैं और इन 300 प्रजातियों में से 40 से ज़्यादा प्रजातियां एशिया में पाई जाती हैं और उन 40 में से 13 ऐसी हैं जो इंडिया में होती हैं और उन 13 प्रजातियों में से 7 प्रजातियां मेडिसिन के रूप में यूज़ होती हैं। लेकिन उन सात में से सबसे जो खास प्रजाति है वो है Chlorophytum Borivilianum.
इस प्रजाति के पौधों की जड़ों में सैपोनिन्स की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, इसलिए इसका असर सबसे ज़्यादा अच्छा माना माना गया है। लेकिन अब समस्या आती है अडल्ट्रेशन की। अडल्ट्रेशन मतलब मिलावट की समस्या। Safed Musli की कई ऐसी प्रजातियां हैं जो देखने में एक जैसी लगती हैं और जो लोग इन पौधों को कलेक्ट करते हैं, इकट्ठा करते हैं, वो Safed Musli के साथ दूसरे पौधे भी कलेक्ट कर लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं और कई बार ऐसा जानबूझकर पैसे कमाने के उद्देश्य से किया जाता है। ऐसी पांच स्टडीज़ हैं जिनमें आप देख सकते हैं कि Safed Musli, जिसे Chlorophytum Borivilianum कहा गया है, उसमें Safed Musli की दूसरी प्रजातियां जैसे Chlorophytum arundinaceum, Chlorophytum tuberosum, Chlorophytum laxum mix होती हैं और काफ़ी बार एक अलग जाति का पौधा जिसे एस्पेरेगस एडसेंडस कहा गया है, कहा जाता है, जो शतावरी की प्रजाति है, वो भी मिक्स होती है। ये तो बात हो गई दूसरे पौधे मिक्स होने की। इसके बाद इन स्टडीज़ में ये भी देखा गया कि Safed Musli में भूसा भी मिक्स होता है। 2009 में नागपुर मार्केट में एक स्टडी की गई, उसमें ये पाया गया कि जो व्यापारी हैं Safed Musli सप्लाई करते हैं, उनके सैंपल्स में भूसा यानी बेकार की घास, मिट्टी, पत्थर ये सब पाया गया है। 2010 की स्टडी के अकॉर्डिंग Safed Musli के सप्लीमेंट्स में, पाउडर्स में हैवी मेटल्स और केमिकल्स भी मिले हैं। Safed Musli की जड़ें यूज़ की जाती हैं और जड़ें पानी के साथ ज़मीन से टॉक्सिक केमिकल्स भी सोख लेती हैं। अगर आप इन सभी स्टडीज़ को ध्यान से पढ़ते हैं तो आप समझ जाएंगे कि प्योर Safed Musli मिल पाना कितना ज़्यादा मुश्किल काम है। ये वो रीज़न है जिसकी वजह से मैंने प्रेग्नेंट लेडीज़ को Safed Musli का सेवन करने से मना किया है। अगर हम इकोनॉमिकल वैल्यू की बात करें तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। 2013 की एक रिपोर्ट है जिसमें ये बताया गया है कि पूरी दुनिया में Safed Musli की डिमांड पैंतीस हज़ार टन है और जो प्रोडक्शन है वो सिर्फ पाँच हज़ार टन है। तो आप देख सकते हैं कि जो टोटल डिमांड है उसका पंद्रह परसेंट भी पूरा नहीं हो पा रहा है। Safed Musli की खेती के बारे में भी बात कर लेते हैं। एक एकड़ में 2000 से 3000 किलो वेट Safed Musli तैयार होती है। वेट मतलब ताज़ा। उनकी जड़ों को सुखाकर जब हम ड्राई पाउडर बनाते हैं तो वो लगभग 400 से 450 किलो बन जाता है। ड्राई मुसली का जो मार्केट रेट है वो 800 से 1800 रुपये किलो तक जाता है और अगर इंटरनेशनल मार्केट की बात करें तो 3000 रुपीज़ पर आराम से मिल सकता है। और इससे जो भी इनकम होती है वो पूरी तरह से टैक्स फ्री इनकम है, क्योंकि ये एग्रीकल्चरल इनकम मानी जाती है। काफ़ी सालों पहले Safed Musli इंडिया के जंगलों में बहुत ज़्यादा मात्रा में होती थी, लेकिन धीरे धीरे ये बहुत ही कम हो गई है। साल 2000 में भारत सरकार ने Safed Musli को एंडेंजर्ड स्पीसीज घोषित कर दिया था, जिसका मतलब है लुप्त प्राय प्रजाति, यानी ये लुप्त होने के कगार पर है। लेकिन फिर भी इसको बचाने के लिए कुछ खास प्रयास नहीं किए जा रहे हैं। अब बात करते हैं कंक्लूजन की। आयुर्वेदा के अनुसार Safed musli sexual problems, diabetes और बहुत सी बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद है।
एनिमल्स पर जो स्टडीज़ की गई हैं और तीन चार स्टडीज़ जो इंसानों पर की गई हैं, उसके बेस पर हम कह सकते हैं कि Safed Musli sexual problems को ठीक करती है, Diabetes की वजह से जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको भी कंट्रोल करती है, cancer के लिए, ब्रेन के लिए और हार्ट के लिए भी अच्छी है। लेकिन अभी इस पर और क्लिनिकल ट्रायल्स किए जाने चाहिए जिससे हमें इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन हो सके। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स अभी तक सामने नहीं आए हैं, लेकिन मार्केट में जो सप्लीमेंट्स और पाउडर्स मिलते हैं उनमें दूसरी प्रजातियों के पौधे मिक्स होते हैं। उनमें भूसा, मिट्टी, हार्मफुल केमिकल्स और मेटल्स भी पाए गए हैं। तो इसमें जो मिलावट है वो अपने आप भी हो जाती है और लोग जानबूझकर भी कर देते हैं। इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है और प्रोडक्शन बहुत ही कम है। पूरी दुनिया में जो डिमांड है उसका पंद्रह परसेंट भी पूरा नहीं हो पा रहा है। इसकी खेती का स्कोप बहुत अच्छा है जिससे अच्छा पैसा बनाया जा सकता है, लेकिन सरकार की तरफ से अभी लोगों को जागरूक नहीं किया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात, ये प्रजाति लुप्त होने के कगार पर है। प्रकृति ने वरदान के रूप में जो मेडिसिन हमें दी है, ऋषि मुनियों ने जिसके बारे में हमें आयुर्वेदा में बताया है, उसको ना ही हम संभाल पा रहे हैं, उसको ना ही बचा पा रहे हैं और ना ही उस पर पूरी रिसर्च कर पा रहे हैं और ना ही उसको शुद्ध रूप में लोगों तक पहुंचा पा रहे हैं। जो वरदान मिला और जो ज्ञान मिला, दोनों की हमने कोई वैल्यू नहीं की, क्योंकि हमारे देश में ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इस वीडियो में इतना काफ़ी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.